अच्छा ये बता कि mutual fund क्या है और इसमें किन लोगों को invest करना चाहिए?
mutual fund एक इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट है। ये इसी की तरह काम करता है जैसे Share Market काम करती है। mutual fund में उन लोगों को निवेश करना चाहिए जिन लोगों के पास आ, बिल्कुल भी Share Market में टाइम देने के लिए समय नहीं है, मतलब जो पूरे दिन बिजी रहते हैं। एक तो फर्स्ट रीज़न ये हो जाता है। सेकंड रीज़न एक ये भी हो जाता है जिनको Share Market की जरा सी भी नॉलेज नहीं है और जो Share Market से पैसे कमाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए भी mutual fund काफ़ी सही है। mutual fund काम कैसे करता है? mutual fund जो होता है उसमें फंड मैनेजर mutual fund को मैनेज करते हैं। मतलब जैसे हम लोग, आम लोग mutual fund में पैसा लगाते हैं तो उस पैसे को फंड मैनेजर मैनेज करते हैं। वो फंड मैनेजर कौन होता है? फंड मैनेजर जिनको Share Market की काफ़ी अच्छी नॉलेज होती है, उनको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होता है और वो काफ़ी हाई फाई क्वालिफाइड होते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि जब बहुत सारा लोगों का पैसा आता है mutual fund में तो वो उस पैसे को मैनेज करते हैं। मतलब mutual fund का पैसा वो Share Market में लगाते हैं क्योंकि उनको Share Market की बहुत अच्छे से नॉलेज होती है और वो अपने हिसाब से मार्केट के उतार चढ़ाव में पैसा लगाते हैं और निवेशकों को पैसा कमा के देते हैं। बदले में वो छोटी सी फीस चार्ज करते हैं। mutual fund के बहुत सारे फायदे हैं। एक तो ये फायदा है कि हमें इसमें टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, सारा का सारा ऑटोमेटिकली फंड मैनेजर के द्वारा मैनेज हो रहा है। और दूसरी चीज़, अगर हमें जरा सी नॉलेज नहीं है Share Market की तो भी हमारे लिए mutual fund काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हम चाहते हैं Share Market में पैसा लगाना, लेकिन हमारा हम mutual fund में पैसा लगा रहे हैं और हमारा पैसा Share Market में ही लग रहा है क्योंकि फंड मैनेजर mutual fund का पैसा Share Market में लगाते हैं। तो mutual fund इस टाइप से वर्क करता है। mutual fund का एक बेनिफिट सबसे बड़ा ये है, जैसे Share Market में जिस हिसाब से उतार चढ़ाव होता है उस हिसाब से mutual fund में उतार चढ़ाव नहीं होता। मतलब जितनी वॉलेटाइल stock market है उसके कंपेयर में mutual fund काफ़ी कम वॉलेटाइल रहते हैं, यानी उसमें गिरावट और तेजी काफ़ी धीरे धीरे होती है। उसका बेनिफिट ये रहता है कि निवेशकों को डर नहीं लगता, क्योंकि अगर उनका पैसा धीरे धीरे कम होता है या धीरे धीरे बढ़ता है तो उन्हें वो डर कम लगता है और वो लंबे समय के लिए इसमें निवेशित रहते हैं। mutual fund क्या ही टाइप के होते हैं, इस पर डिपेंड ये भी करता है कि mutual fund किस कैटेगरी का है। मतलब आ, तीन टाइप के बहुत ज़्यादा पॉपुलर mutual fund होते हैं। एक large cap mutual fund, mid cap mutual fund और स्मॉल कैप mutual fund.
जिन लोगों को बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना, जो चाहते हैं कि उनका पैसा बहुत ज़्यादा सुरक्षित रहे और वो 12 से 15 परसेंट एक साल के रिटर्न में सेटिस्फाइड हैं तो वो लार्ज कैप mutual fund को सिलेक्ट कर सकते हैं। इस mutual fund की खासियत ये होती है कि इसमें भारत की टॉप 50 कंपनियाँ लिस्टेड होती हैं तो उन्हीं लिस्टेड कंपनी में इस लार्ज कैप mutual fund का पैसा निवेश होता है। यानी जो टॉप 50 कंपनी है, उसमें से कुछ 20 से 25 सिलेक्टेड कंपनियों को mutual fund सिलेक्ट करता है फंड मैनेजर के द्वारा और फिर उसमें निवेश करता है। उससे फ़ायदा ये होता है कि आपका पैसा बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित होता है और बहुत धीरे धीरे ऊपर नीचे होता है। उसके बाद सेकंड कैटेगरी आ जाती है mid cap mid cap mutual fund की। मिड कैप mutual fund का बेनिफिट ये होता है, उसमें रिस्क थोड़ा ज़्यादा रहता है। अगर मैं अपने हिसाब से बताऊँ तो मेरा जो फेवरेट है वो है मिड कैप mutual fund. उसका सबसे बड़ा रीज़न यह है कि इसमें जो कंपनी होती है वो मिड कैप होती है, यानी जो सबसे बड़ी कंपनी है होती है उससे एक नंबर नीचे। इसमें बेनिफिट ये रहता है कि इसमें जो कंपनियाँ हैं वो भी बहुत ज़्यादा सुरक्षित कंपनी रहती हैं, लेकिन उसमें उतार चढ़ाव लार्ज कैप कंपनी के कंपेयर में थोड़ा सा ज़्यादा होता है। यानी जैसे लार्ज कैप कंपनी में हमें 15 परसेंट का रिटर्न मिलता है, मिड कैप में हमें 20 से 25 परसेंट का रिटर्न मिल जाता है और ये कंपनियाँ भी काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित होती हैं। तो जिन लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क लेने की आदत है और जो थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं वो मिड कैप mutual fund का सिलेक्शन कर सकते हैं। अब सबसे लास्ट में आता है small cap mutual fund. Small cap mutual fund में सबसे ज़्यादा रिस्क होता है और इसको मैं रिकमेंड नहीं करना चाहूँगा क्योंकि इसमें रिस्क बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें सारी की सारी स्मॉल कैप कंपनी होती है। स्मॉल कैप mutual fund में हमें 40 से 50 परसेंट का भी रिटर्न मिल सकता है एक साल में और इसमें कभी भी ऐसा भी होता है कि 20 से 30 परसेंट का हमें लॉस भी हो जाता है। तो small cap mutual fund small cap mutual fund काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है और वॉलेटिलिटी की वजह से इसमें प्रॉफिट और लॉस भी बहुत ज़्यादा होता है। तो अपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से, अपने बिहेवियर के हिसाब से आप mutual fund का सिलेक्शन कर सकते हैं। आपकी रिस्क प्रोफाइल क्या है, उसके अकॉर्डिंग आपको कौन सा mutual fund मैच हो रहा है, तो उस हिसाब से आप mutual fund का सिलेक्शन कर सकते हैं। तो यही है mutual fund. अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो आप इसमें निवेश कर सकते हैं।